Hello friends, welcome to my channel. और आज हम इस कपड़े की बनाएंगे kurti. तो देखिए इसका जो नेक डिज़ाइन है ना बना हुआ है और कितना ये ऊपर से कितना कपड़ा इसमें बेस्ट है। तो चलिए इसकी kurti अब बनाना शुरू करते हैं। देखिए कपड़े को मैंने पहले सिंगल फोल्ड में रखना है। ये देखिए बिल्कुल सिंगल फोल्ड में मैंने रख लिया है। पहले फ्रंट हम काटेंगे और फिर उसका हमने बैक काटना है। तो फ्रंट kurti सिंपल सी kurti है, तो इसमें थोड़ा सा हमने डिज़ाइन डालना है। जितनी आपकी kurti की लंबाई है वो इस तरह से पूरी लंबाई हमने रख लेनी है। जितनी भी आपकी kurti की लंबाई है मार्जिन के साथ यहाँ पे रख लें। और मैंने कट कर लिया देखिए। और अब हमने यहाँ पे देखिए जी एम्ब्रॉयडरी हमारी यहाँ पे आ रही है ना, यहाँ तक मैं इस तरह से कट कर लूँगी। वैसे सिक्सटीन इंच तक हमारा ये कम से कम आना ही चाहिए। और यहाँ पर हम इस पूरी kurti को ना देखिए इस तरह से नीचे का ये रख लेंगे, यहाँ पे प्लेट्स डालेंगे और इसके साथ अटैच कर लेंगे। और यहाँ पर हमने काटना है तीरा, तो जितना आपका तीरा है उसका हाफ होता है। नीचे को फिर मैंने ये ले लिया आर्म होल, और फिर ये देखिए यहाँ से इस तरह से आर्म होल नीचे को हमने ले लेना है, आगे को निशान लगाना है खुली वाली साइड की तरफ से। और यहाँ पे छाती लेंगे तो जितनी आपकी छाती है उसका फोर्थ पार्ट होता है। तो इस तरह से आगे को मैंने डेढ़ इंच मार्जिन ले लिया है। नीचे मैं ये कमर ले रही हूँ, जितनी आपकी कमर है कमर का भी फोर्थ पार्ट ही होता है। और आगे को फिर डेढ़ इंच मार्जिन लेना है। मार्जिन से मार्जिन को मिला दिया, तैयार नाप को तैयार नाप से मिला दिया। यहाँ पे आर्म होल की गोलाई हमने दे ली। तो इसको अब कट कर लेंगे। तो इस तरह से ना हम ये kurti बहुत ही अच्छी बनाने वाली है। और इसका जो गले का जो डिज़ाइन है वो मैं आपको वीडियो में शेयर करूँगी, तो स्किप मत करिएगा। तो ये देखिए kurti का टॉप हमने इस तरह से काट लिया है और यहाँ पे हम प्लेट्स डालेंगे और इसको पहले स्टिच कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने बीच में ही प्लेट्स डाली है और स्टिच कर लिया। आप कोई और डिज़ाइन भी डाल सकते हैं। अब हमने kurti की बैक पार्ट जो है वो काटनी है। तो इसी कपड़े को देखिए फिर से हमने फोल्ड करके इसी kurti को हमने ऊपर से रखा है और इसके ऊपर ऊपर से हमने इसका बैक पार्ट भी कट कर लेना है। इसी तरह से काटना है ये देखिए। और अब हम kurti के बाजू कट करेंगे और इनके नेक डिज़ाइन कट करेंगे। तो ये देखिए kurti से हमारी ये कपड़ा बचा है, तो इसको हम इस तरह से डबल फोल्ड करके एक और इसमें फोल्ड देंगे और इसमें से बाजू कट कर लेंगे। बाजू का डिज़ाइन आप अपनी मर्ज़ी के अनुसार रख सकते हैं। इसका मैं अलग से वीडियो शेयर करूंगी कि कौन से बाजू मैंने इसमें बनाए हैं। तो यहाँ पे अब मैं गोल नेक डिज़ाइन काट रही हूँ। अब ये जो फ्रंट का हमारा बना बनाया ना, तो देखिए इस तरह से नीचे हमने कपड़ा रखना है और फिर इस तरह से सीधी साइड को इस तरह से हमने अपना ये नेक काटना है। और यहाँ पे जितना आपको नेक बनाना है ना, डीप बनाना है या छोटा बनाना है, आप अपने हिसाब से इस तरह से पिन से इसको पहले हमने सेट कर लेना है और फिर ऐसे हमने इसको इसमें सिलाई गोलाई में लगा लेनी है। देखिए पिन को अब मैं हटा रही हूँ और इसको एक सिलाई छोड़ के, देखिए एक पैर की सिलाई छोड़ के हम कट कर लेंगे और यहाँ पे हम इस तरह से कट लगाएंगे ताकि हमारा ये फोल्ड हो जाए। सीधी साइड से देखिए हमारा ये कपड़ा इस तरह से हमने ये पूरा गोल में मार्जिन छोड़ना है ताकि हम अंदर की साइड इसको फिर फोल्ड करेंगे। देखिए हमने इसमें बुकरम वगैरह का कुछ भी यूज़ नहीं किया।
तो ये देखिए इस तरह से अब इसको हम फोल्ड करेंगे, बहुत आसानी से हमारा ये नेक डिज़ाइन बन जाएगा। देखिए इसके कॉर्नर में अब मैं सिलाई लगा रही हूँ। तो देखिए ये वाले बाजू मैंने इसमें कट करे हैं और इस तरह से अब हम इसमें बाजू लगा लेंगे और बहुत ही अच्छी सिंपल कुर्ती से देखिए हमारी कितनी अच्छी ये कुर्ती बनी है। अब हम बैक का गला बनाएंगे तो इस तरह से देखिए उरेब पट्टियाँ हमने काट लेनी है। तो उरेब जो है ना इस तरह से काटते हैं और फिर उरेब पट्टी जो है हम बैक के नेक डिज़ाइन में लगा लेंगे। तो देखिए इस तरह से सीधी मैंने किया है और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह से हम बंद बिल्कुल जो है नेक डिज़ाइन बनाते हैं। देखिए इस तरह से मैंने सिलाई लगाई है और देखिए ये मार्जिन है हमारा इस तरह से करेंगे और इसके भी कॉर्नर में हम यहाँ पे सिलाई लगाएंगे और फिर देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ जो है हमारा ये नेक डिज़ाइन जो है बनता है। पिछले वाला जो गला जो है ना पट्टी बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनती है। जो एक्स्ट्रा कपड़ा जो हमारा ये बचेगा इसको फिर हम कट कर लेंगे। ये देखिए ये वाला जो कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा है ये किसी काम का नहीं है तो इसको अब हम कट कर लेंगे। और जब इसको फोल्ड करेंगे ना तो बहुत ही अच्छी हमारी फिनिशिंग के साथ जो है इसमें तुरपाई होती है। तो जो पीछे का गला है ना कुर्ती का इस तरह से बनाएं तो बिल्कुल फिनिशिंग के साथ बनता है। ये देखिए बिल्कुल फिनिशिंग के साथ हमारा ये नेक डिज़ाइन बनता है। इसमें हम तुरपाई कर लेंगे। तो इस तरह से ना हम बिल्कुल सिंपल से कुर्ती को भी बहुत ही अच्छा लुक दे सकते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से हमारा ये नेक बना है और बहुत ही अच्छी सिंपल कुर्ती में देखिए कितना अच्छा लुक आया है। और इस तरह से बटन यहाँ पे हमने लगा लेने हैं और हमारी कुर्ती बनके तैयार है। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।